अर्स्लैमि लेकोम स्टुछेंट्स साटोड़ में नायन आव्चिंस कि चबटर थी कट्टाय है डानमिक्स स्टाट करेंगे डान मिक्स ग्वाट एक्शुली डानमिक्स स्था मॉशन अफ अबझेक्प्स डान Hence में लिए motion of object को study करते हैं और उस motion की cause को study करते हैं कि motion किस cause की वज़ा से produce होई है तो motion की cause को study करना and first thing और object की motion को study करना dynamics के लाता है यानि वो तमाम objects जो motion में होती हैं और उन में motion किस वज़ुहात की बिना पर आता है ठीक है उनकी state कैसे बदलती है rest से motion से motion से rest में जाना फिर rest से motion में आना इन तमाम की जो relativity है रेस्ट की motion से और motion किस step की motion और फिर उसकी cause किस वज़ा से motion produce होई है तमाम वज़ुहात जो है वो dynamics के अंदर study की जाती है so जो object के अंदर motion produce करता है motion क क्यों produce होती है जो सबसे पहले चीज समारे जियन में आती वो होती है force हम object के उपर force reply करते है तो क्या होता है कि जब वो rest में होता है in that case donut motion में आ जाता है तो dynamics की जो सबसे पहली cause है, motion की सबसे पहली cause क्या है, that is force, आईए force को study करते है, force क्या होती है, strength force जो है, उसके बारे में ने लिख रखा है, a force move our tends to move, stop our tends to stop the motion of a body, force एक ऐसी property है, जो या तो move करवा सके, या move करने की सलहियत रखती हो, ठीक है, rest में एक object हो, और उसमें capability हो, object को move करने की, ठीक है, rest से object को move करे, या फिर object में already motion हो, किसी force की वज़ा से, then stop, stop means कि किसी moving object को stop कर सके, and second capability होती है, force के अंदर के, tends to stop, capability होती है, कि कोई body move कर रहा है, किसी body की motion को stop किया जा सकता है, force के जरीए, ओके, या फिर, कोई body already stopped है, किसी force की वज़ा से, clear, ये तमाम cases तो अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं, अभी फिलहाल force की statement की बात हो रही है, कि action में force क्या होती है, students force ना सिर्फ object को move करवाती है, या फिर किसी object rest से उसको motion में लेके आती है, बलके motion से उसको stop भी कर सकती है, और इसके साथ साथ किसी भी body की motion को भी stop करने की tendency रखती है, ठीक है, तो force ना सिर्फ body की, जो है, वो direction change कर सकती है, बलके force किसी body की speed या velocity या acceleration इन चीज़ों में भी change ला सकती है, one by one examples देखेंगे और इस बात को हम justify करेंगे कि कैसे force किसी भी body की direction को change कर सकती है, कैसे body किसी भी body के velocity को change कर सकती है, कैसे force किसी भी body के acceleration को change कर सकता है, इन तमाम केसे को one by one study करते हैं, मेरे पास आप के लिए है कुछ examples, students सबसे पहले अगर आपको case one नज़र आ रहा हो, यह वाला, कैसे कहता है कि एक trolley है, ठीक है, और इसके उपर यह जो man है, यह force लगा रहा है, टूर्ड राइट साइड, clear, अब जो उपर statement लगी है, अब यहाँ क्या है कि इस man की example भी left से right की तरफ है, और trolley भी क्या कर रही है, left से right direction में travel कर रही है, let's suppose अगर यह man इस trolley को इस सिंथ में turn करना चाहे, तो यह trolley की direction change हो जाएगी, इस सिंथ पर फोर्ट लगा अगर trolley इस direction में चले जाएगी, इस सिंथ पर फोर्ट लगा अगर trolley इस direction में चले जाएगी, means कि जब आप shopping कर रहे होते हैं, तो क्या होता है कि different rows होती हैं और आप अपने desire product जो है shopping के दोरान row wise हर एक से आप उठाते चले जाते हैं, और जब आप trolley को साथ लेके direction में उसी direction में रखते हैं trolley को साथ लेके, जैसे आप का turn आता तो आप ऐसे उस पर force act करते हो तो trolley की direction भी change हो जाती है, तो इसका मतलब यह हुआ कि force जो है, वो किसी भी body की direction को भी change करता है, और जिस सिंथ में आप force लगाते हैं, body की direction भी उसी सिंथ में हो जाती है, clear? Next students, अगर आप case B को देखें, तो case B में आपको नज़र आ रहा होगा, कि यहाँ पर एक draw है, चीक है, उसको pulled किया जाएगा, कुछ ऐसे करके, ऐसे इसको pulled किया जाएगा, ऐसे खेंचा जाएगा, toward itself, for its opening, चीक है, तो आप जब इस पर अपनी तरफ toward yourself force लगाते हैं, तो यह क्या होता है, यह open होता है, ठीक है, तो यहाँ पर भी एक बात थाबित होती है, कि इस बार आपके force की direction, आपकी अपनी तरफ होती है, तो क्या होता है, कि ट्रॉली का जो राज है, वो बिलकुल आपकी direction में pulled हो जाता है, और आप opening के लिए draw के opening के लिए आप इस पर force लगाते हैं, ठीक है, हमारे पास एक third case है, इसमें एक girl है, वो हाकी के उपर हाकी हाथ में पकड़े बाल के उपर force लगाती है, और होता क्या है, कि वो इस हाकी इस बाल को जिस direction में hit करेगी, यह बाल जो है, exactly उसी direction में क्या करता है, wrist होता है, उसी targeted direction में thrown कर सकती है, some time जब इसका target goal करना हो, exactly जो goal keeper का जो area होता है, उसी direction में जो player है, वो हाकी के through, बाल को hit करता है, यहां से भी आपको एक information मिलती है, कि जो force होती है, जो players होते हैं, during cricket match, जो players बाल को hit करते हैं, चोका है, चका लगाने के लिए, तो जिस direction में hit करते हैं, बाल उसी direction में move करता है, it means के force के अंदर ये capability है, कि वो किसी भी body की direction को change करता है, उसकी simt को change करता है, girl with hawking ball इसकी best example थी, और trolley से हमने देखा, कि यहां से pushing हो रही है, यहां से pulling हो रही है, यहां से आप इसको pull करें, draws को, और यहां से trolley को आप pull करें, तो इसका मतलब यह हुआ, कि फिर force तो एक ऐसी property भी है, through which you can push or pull the object, तो हम यहां से लिख सकते हैं, force, a force can push or pull the object, strength, अगर आप चारो केसिस के उपर observe करें, आप देखें, ट्राली से लेके, ड्रार से लेके, हाकी ball के match तक, या cricket match तक, आपको पता चलता है कि आप जिस direction में force apply करते हो, ठीक है, ball की जो direction है, exactly आपके force की direction के साफ से होती है, आप इस ट्राली को right side पे, force लगाते हो, right side पे जा रही है, तो आपके जहन में topic आना चाहिए, जो आप chapter 2 में पढ़ते हो, scalar in vectors, scalar तो आपके पास वो होता है, जो justified किया जाता है, only magnitude से, चीक है, जैसे mass, जैसा कि time, they did not need any direction to justify it, बड़ जब हम बात करते हैं, force की, तो आपने देखा कि मैंने जितनी examples ले हैं, everyone should be specified by a direction, everyone need a directions, clear, कि आपने एक ड्रार को खोलना है, तो पहले चीज़ direction आती है, you should pull it toward yourself, जब आपने इसको बंद करना है, you should push it away from yourself, आप इसको पुश करते हैं, ऐसे करके, ठीक है, आप इसको जब पुश करते हैं, तो ये बंद हो जाता है, तो direction आती हैं जएन में, इसी तरह आप अगर चार रोज में फिर रहे हैं शापिंग के दोरान, तो आप ट्राली को different direction में force लगाते हैं, ऐसे ऐसे different रोज में जाने के लिए, तो फिर आपके जएन में आता है कि direction are involved in force, ठीक है, force cannot be explained without direction, तो ये तैह हुआ, कि it means कि force एक ऐसा quantity है, जो कि magnitude के साथ सा direction से explain किया जाएगा, without directions, force are meaningless, force cannot be justified, so you need direction to justify a force, so हम अपने साथ लिख लेते हैं, all these examples justified that force is a, force is a vector quantity, force एक vector quantity है, ठीक है, and vector quantity कैसी quantity होती है, जो magnitude, प्लस डायरेक्शन, दोनों से जिसको अब justify करते हैं, ऐसी quantity, vector quantity है, so force is a vector quantity, so students, जहां हमने ये पढ़ा कि एक force जो है, किसी भी object की, पे जब वो force act होती है, तो उसकी object की direction भी change कर सकती है, ठीक है, वहाँ अब हम ये भी सीखेंगे, कि force जब किसी भी object पे act होती है, तो उसकी direction के साथ साथ, उस object की shape, size भी change कर सकती है, ठीक है, यह हम अपने साथ लिख लेते हैं, a force, a force can also change size and shape of body तो जहाँ force किसी भी body की direction को change कर सकता है, वहीं पे force किसी भी body के length को, यनि साइस को, और इसके shape में भी तब्दिली ला सकता है, आईए इसके लिए कुछ examples को देखते हैं, students मेरे पास ये एक system है, ठीक है, अब इसका जो shape है, वो circular tap है, मैं इसके उपर force लगा देता हूँ, और force लगाने के बाद, इसके जो shape है, उसमें हम changes ला सकते हैं, कैसे, मैं इसको दोनों साइडों से press करता हूँ, देखे, अब देखें कि ये पहले एक complete circle फार्म में था, force लगाने के बाद, ये बिलकुल एक straight line की शकल इक्तियार कर गया, तो इसके क्या सबग हासिल होता है आपको, कि force जो है, जिला सकता है, ठीक है, अगर कोई object circular फार्म में है, तो आप उसे straight line बना सकते हैं, या पिर आप उसको किसी भी shape में लेके जा सकते हैं, मुझे अगर straight line नहीं बनानी, तो in that case, मैं हर shape में इसको convert कर सकता हूँ, जिसमें मैं चाहूँ, ठीक है, इसा shape भी बनाया जा सकता है, इसको अगर press करूँ दोनों साइडों से, तो ये देखिए, ये, ऐसा shape भी बनाया है, force लग रही हैं, देखिए, force लग रही है, different shapes में एक convert हो रहा है, तो ये बात क्या बताती है, कि a force can also change the shape of a body, है, अब हम बात कर लेते हैं, force की, कि वो जहाँ shape चेंज कर सकता है, क्या वो किसी object का size भी change कर सकता है, the answer is yes, the force can also change the size of a body even, how? students, मैंने spring लिया हुए, ठीक है, initially उसकी जो length है, वो बहुत small है, ठीक है, initially उसकी length बहुत small थी, and then मैंने क्या किया, left, right से उसको पकड़ा, ठीक है, left, right से उसको पकड़ने के बाद stretch किया उसको, जब मैं उसको stretch करता हूँ, right side की तरफ भी stretch करता हूँ, left side की तरफ भी stretch करता हूँ, तो figure B में देखा जा सकता है, के पहले इसकी length जो है, वो इतनी सी थी, ठीक है, अब stretch करने के बाद, left से, right की तरफ stretch करने के बाद, इसकी length बढ़ चुकी है, यहां से क्या बात थाबित होती है, कि आप अगर एक rubber spring है, या spring की material है, या कोई elastic tap material है, जिसमें लेचक होती है, उसके उपर जब आप force लगाते हो, stretch करते हो, दोनों side बे force लगाते हो, in that case, उसके shape में भी change आ सकता है, plus उसके length में भी change आ सकता है, clear, इसकी second example यह है, कि आप figure A में देखिए, यह एक balloon है, then उस balloon को क्या किया गया, दोनों side से, ऐसे squeeze करने की कोशिश की जा रही है, squeeze करने की कोशिश के बाद देखा जा सकता है, कि यह जो, एक spherical shape balloon था, यह, oval shaped में आ चुका है, ठीक है, almost approximate oval shaped में है, यह, आप देखिए कि एक spherical shape में, oval shaped में जा चुका है, तो इस बाद, दोनों बातों से आपने देखा, कि जब आपने spring पर force लगाया, तो आपके पहले shape small थी, थोड़ा condensed form में था, close, close spring थे, और जब आपने दोनों तरफा stretch किया, दोनों तरफ stretch किया, तो आपने देखा कि दोनों तरफ, थोड़े open होगें, इनके अंदर spaces जदा होगें, क्योंकि इनके length में change आ चुका है, length इसकी बढ़ चुकी है, तो इसका मतलब यह है, तो इसका मतलब यह है, एक force जो है, वो लगाने से objects के length में change आती है, बी में देखा जा सकता है, second example में, के object जो है, वो, किस, उसकी shape चेंज आती है, जब उस पर force act करता है, जैसा के balloon है, उस पर जब forces apply की गई, equal and opposite forces, ठीक है, दोनों तरफ से, तो क्या हुआ जी, यह complete leg, oil shape में, चला गया, ठीक है, तो दोनों तरह से हमने conclude कर ले, के force जो है, वो, size and shape, दोनों को change कर सकता है, फिर students, आप सब के favorite, pets men, शायद फ्रीदी, हमेशे आपको चक्के लगाने में, याद आते हैं, और, वो ground के, हर तरफ, हर orientation में, चक्का च्छुका लगाने में, महारत रखते हैं, तो यहाँ भी आप देखिए, वो अपने bet के थ्रू क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, बाल को, एक turn देने की कोशिश कर रहे हैं, ताके वो different direction में, चोका चक्के लगाने की कोशिश करते हैं, जिस के थ्रू आपको पता चलता है, कि आप, की ball, exactly, किसी भी batsman की ball, जब वो hit लगाता है, तो वो उसी direction में जाती, उसी सिम्थ में जाती, जिस direction में वो उस पर force act करता है, यह जिस direction में वो उसको push करता है, तो यहाँ पे शायदा फ्रीदी ball को कुछ है, ऐसी direction में push करें, इस तरफ ठीक है, लेफ्ट साइड पे push लगाने के कोशिश कर रहे हैं, तो यह ball बिलकुल left side पे जो है, वो push होगी, और इससे आपको यह, अगेन यह बात पता चलती है, जो पहले भी discuss हो चुकी है, कि force as a vector quantity, and it also change that direction of a body, and when we discuss about force, then force will be also, always justified by a direction, यह हमेशा direction से justify की जा सकती है, students, आईए अब आपको कुछ balanced and unbalanced forces के बारे में बताते हैं, चुकि आपकी daily life में in forces के साथ interactions होती रहती हैं, बड़ आपको उनकी physics का idea नहीं होता है, इसकी physics क्या है, so, students, यहाँ देखा जा सकता है, कि यह एक table है, और यहाँ हमने एक block जो है, wooden block यहाँ पर place किया हुआ है, अब इस wooden block के, दोनों direction पर force लग रही है, x direction पर भी force लग रही है, y direction पर भी force लग रही है, यह नहीं जो left, right side पर जो force लग रही है, इसको हमने नाम दे दिया, x, और जो left side पर force लग रही है, उसको हमने नाम दे दिया, y, अब students अगर इस block के उपर दोनों तरफा force लगती है, left side पर, right side पर, आप देखोगे, कि यह block जो है forces लगने के बहुजूद भी, rest में होगा, balanced होगा, why, आई यह reason जानने के कोशिश करते हैं, students होता क्या है, कि x direction में जो force लग रही है, वो बिल्कुल equivalent magnitude है, जो y direction में लग रही है, अब अगर मैं आप से यह कहूँ, कि x direction में, plus 5 newton force लग रही है, toward the right side, plus 5 newton, इसी तरीके से, y direction में, minus 5 newton force लग रही है, तो मैं अगर इस दोनों forces का, result निकालूं, add करूं दोनों forces को, तो क्या answer आता है, plus 5 newton, minus 5 newton, the result of that force will be 0 newton, यहनि अगर, जो x जो है, x direction में जो इस block को खेंचा जा रहा है, उत्रा ही इसी block को, y direction में खेंचा जा रहा है, तो दोनों का, जो net result है, वो तो 0 है, तो यह block तो rest में रहागा, यह move नहीं करेगा, it means के balanced रहागा, तो हम पिर balanced forces किस को कहेंगे, बहुत simple होने वाला case, 0 newton पर यह आपको answer मिल गया, आप balanced forces, उन forces को कोगे, जो जिस पे, जिस पे body balanced रहती है, clear, वो तमाम forces जिस में body balanced रहे, ठीक है, और यह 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 कहले, जिन forces का जो resultant force है, जो result है, net result 0 आजए, ऐसी forces, balanced forces किलाती है, तो हम क्या कह सकते हैं, balanced forces whose, whose net resultant, whose net resultant force is 0, simple, अब अगर आप यह एक्जाम्पल चेंज करो, ठीक है, अगेन इसके उपर, एक और forces की आपको, demonstration दिखाते हैं, आप इसको यहाँ भी खैंच रहें, और obviously, अगर इसके उपर, हम एक और case देखें, कि जब यह wooden block यह पड़ा होगा, ठीक है, इस टेबल के उपर, तो लाजमी सी बात है, यह wooden block इस टेबल के उपर, इसका जो नीचे weight है, वो downward appear हो रहा होगा, और, यह जो table है, यह उस wooden block के उपर, equal and opposite, एक reactional force लगाएगा, अब यह reactional force, बिलको completely बराबर होगी, किसके इस block के weight के, ठीक है, तो अगर यह table, इसके उपर उतने upper tension, प्रोड्यूस करता है, यह उतने upper reaction, प्रोड्यूस करता है, इसके weight के बराबर, तो इसका मतलब यह है, कि यह block जो है, till rest में रहने वाला है, balanced रहने वाला है, it will not move, तो यही वज़ा है, कि आप जब किसी, बुक जो है, आपके table पर पड़ी होती है, या पर आप अपनी chair में pencil रखते हैं, register में अपने, जो है, उसके उपर आप pencil पहन अपनी चीज़ें रखते हैं, and that case, वो balanced क्यों होती है, because उनके जो net result force होता है, वो zero होता है, that's why, they are called balanced forces, उस पर balanced forces act कर रही होती है, इसलिए वो rest पहोती है, balanced होती है, clear, secondly students मेंने एक interesting diagram, आपके लिए select की है, गुल कीपर को देखा जा सकता है, कि वो ball को stop कर रहा है, तो force की, जब आप force को define करते हैं, तो आप ये बात करते हो, कि force एक ऐसी property है, जो कि stop करती है, motion of a body को, तो आप देखें ये, इस football को, कोई भी player जब hit करता है, ground के किसी direction से, गुल कीपर एक दम ऐसे, उसको पकड़ता है, catch करता है, इसको stop करता है, इसकी motion को stop करता है, similarly, आप cricket match में, पीछे कड़े, विकेंड कीपर को देखते हैं, कि ball, कितनी तीजी से, sometime move करता है, और विकेंड कीपर, उसे, जब catch करता है, उसके motion को क्या करता है, stop करता है, ठीक है, force लगाता है, उसके उपर ता कि, उसके motion को stop किया जा सके, तो ये सारी बाते, आपके, जो statement आपने start पर पड़ी है, उसके इर्द गिर्द गूम रही है, ठीक है, कि कैसे force जो है, किसी भी, किसी भी motion अफ़ा, बाड़ी को stop करने की tendency रखता है, या फिर कैसे rest वाले objects को push and pulling की tendency रखता है, चीक है, next student मेरे पास एक example है, unbalanced forces की, आईए अब इसके study करते हैं, unbalanced forces, अक्सर आप देखते हो, कि आप जमीन के अर्थ के उपर, जब आप किसी भी चीज़ को, even के pencil अगर मैं, यहां register के उपर रखो, तो जब मैं इसके उपर force लगाता हूं, ऐसे, तो यहां पर दो surfaces होती है, एक वो surface जो इस pencil के अपनी है, निचली सता, और एक वो surface जो register की है, यह वली, अब यह दो surfaces जब आपस में रखड़ खाती है न, इसको कहते है, fraction, इसको क्या कहते है, fraction, जैसे मेरे यह दो fingers है, इसकी surfaces को अगर आप, रप करेंक दूसरे के साथ, तो उसे क्या produce होती है, fraction, ऐसे ही जब मैं इस pencil के उपर force लगा रहा हूँ, तो होता क्या है, कि इस register की surface और इस pencil की निचली surface में fraction produce होती है, वो fraction किस direction में लग रही होती है, students, वो fraction exactly मेरे force के opposite direction में लग रही होती, यह नि मैं force ऐसे लगा रहा हूँ, इस direction में, ठीक है, और वो force इस direction में लगेगी, ऐसे, ठीक है, यह दोनों की simp जो है, यह ऐसे force लग रही है, और जो fraction produce होगी, वो opposite direction में produce होगी, तो जो यहाँ unbalanced force का case है, इदर भी ऐसा ही हो रहा है, यह दो students हैं, जो इस block को, wooden block को, push कर रहे हैं, ठीक है, इसको देखे रहे हैं, आगे की तरफ, अब हो क्या रहा है, एक arrow मेंने लगाया हुआ है, right side की तरफ, और एक arrow downward आपको नज़र आ रहा है, left side की तरफ, strengths, यह जो आपको top पे arrow नज़र आ रहा है, यह वो arrow है, जो यह दोनों, इसको right side की तरफ देखे रहे हैं, इसके उपर force लगा रहे हैं, तो यह block बिलकूर right side में move करने वाला है, अब यह जो block है, यह इन दोनों को tough time देने वाला है, means कि इस वज़ा से due to fraction, लाजमी सी बात है, इस block की निचली सता, जो अर्थ है, यह फर्ष है, उसकी surface के साथ रगड़ खाएगी, ऐसे करके, यूं करके रगड़ खाएगी, यह देखी, ऐसे करके, जब आप block को उसके surface में से motion दोगे, तो ऐसे रगड़ खाते वे जाएगा, अर्थ की surface के साथ, तो वो जो fraction produce होगी, वो किस direction में produce होगी, वो exactly students opposite direction में, fraction ऐसे produce होने वाला है, clear, fraction भी एक force होती है, जो दो surfaces के rubbing से produce होती है, जब दो surfaces आपस में rub होती है, उससे fraction produce होता है, और इसके साथ साथ, ये वो force है, ये वाली, जो पुश करने से, इसके उपर act कर रही है, toward the right side, अब स्टुएंट्स जैसे जैसे वो इसको आगे की तरफ, घड़ते वे लेके जा रहे हैं, ये first of all, तो start में एच्छी खासी fraction जो है, दो surfaces के बीच में जब produce होगी, तो ये बहुत slowly move करेगा, figure B में दे सकता है, देखा जा सकता है, कि इसमें अभी भी fraction मौझूद है, figure C में देखा जा सकता है, कि यहां पे, अब ये finally move करेगा, और at a time, दो forces जो हैं, आक्ट कर रही होगी, ये इसको right side की तरफ कहेंच रहे होंगे, fraction इस पे opposite side पे produce हो रहा होगा, और ये body जो है, continuously क्या करेगा, move होने की कोशिश करेगा, जबकि fraction जो है, इसके motion को stop करने की कोशिश करेगा, ऐसे में क्या होंगी, unbalanced forces produce होंगी, यही दो forces अपस में balanced नहीं होंगी, ठीक है, तो ऐसी forces को का जाता है, unbalanced forces, strengths आईए, अब एक second example लेते हैं, एक unbalanced forces की bicycle rider, strengths, cyclist जो है, जब इसके उपर right करेगा, cycle के उपर, तो cycle को, कि जो tear की निचली सता है, ये वाली, और ये वाली, ये क्या करेगा, road की surfaces, जो है, road की surfaces के साथ, rub होंगे, इसके tear rub होंगे, और rub से क्या होगी, fraction produce होगी, fraction जो है, इसके opposite direction पर लगेगी, इस direction में, और इस secular, cycle, cyclist rider जो है, इसको इस direction में move करेगा, ठीक है, और fraction जो है, बार बार इसकी motion को stop करने की कोशिश करेगा, ठीक है, अब जब, एक bicycle rider, इसके motion को stop करने की कोशिश करेगा, in that case, ये cyclist जो है, ये pedal की तरू इसको तेज़ तेज़ रोटेट करेगा, ताकि उसकी cycle तेज़ चले, जबके road और टार के बीच में जो fraction है, होंगे, unbalanced forces produce होंगे, तो स्ट्रेंट ये ता आपके force का complete tutorial, and stay tuned for next coming lecture, thanks,